प्यारे बच्चों नमस्कार। आज हम लोग bsc math honours या सब्सिडरी के लिए integration पढ़ेंगे, integration of rational and irrational functions. आज हम लोगों का ये छठा क्लास होगा। तो आइए मैं यहाँ पर एक क्वेश्चन लिखा हूँ और इसका हम लोग integration करते हैं। तो देखिए बाबू क्या है, i बराबर है tan x by under root a plus b tan square x को इंटीग्रेट करना है जहां पर b आपका a से बड़ा है। ठीक है, तो आइए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए नीचे टेन है तो हम लोग पहले कोशिश करते हैं टेन को पुट करने का, लेकिन यदि आप टेन पुट करते हैं तो टेन का डिफ्रेंसिएशन हो जाएगा सेक स्क्वायर, जो कि ऊपर तो है ही नहीं, इसीलिए ऐसे केस में आप टेन नहीं पुटिए। अब आप क्या कीजिए, टेन को साइन और कॉस में बदल दीजिए। तो कितना हो जाएगा बाबू, i बराबर sine x by cos x d x by under root a plus b sine square x by cos square x, यानी कि i बराबर आपका हो गया sine x by cos x d x, और यहाँ पर आप एलसीएम ले लीजिए तो कॉस स्क्वायर एक्स आपका एलसीएम हो जाएगा, और यहाँ पर a cos square x plus b sine square x हो जाएगा। हाँ, और देखिए यहाँ पर भी नीचे कॉस एक्स है और यहाँ पर नीचे कॉस स्क्वायर एक्स है रूट में, तो ये बाहर निकलेगा तो आपका रूट खत्म हो जाएगा, तो ये दोनों आपस में आपका कट जाएगा। कटेगा तो क्या बचेगा देखिएगा, तो i बराबर sine x d x by under root a cos square x plus b sine square x. अब बात है कि नीचे या तो साइन को आप कॉस में बदल लीजिए या फिर कॉस को साइन में बदल लीजिए, लेकिन आपको देखना पड़ेगा ऊपर, ऊपर आपका क्या है साइन, तो नीचे कॉस रहेगा तभी तो आप उसको पुटिएगा तो साइन आएगा, यानी कि नीचे आपको कॉस में लाना है, तो कॉस में लाना है तो साइन को बदलिए, तो आई बराबर आपका क्या हो जाएगा, integration sine x d x by under root a cos square x plus b sine square x बराबर one minus cos square x. और अब आप इसे लिख सकते हैं sine x d x by under root, bracket तोड़ दीजिए तो a cos square x, a cos square x plus b into one, तो आपका हो जाएगा b minus b cos square x. तो अब देखिए तो बाबू आपका क्या हो गया, sine x d x by under root, पहले तो इस बी को बाजू में ले लीजिए, प्लस इस दोनों से कॉस बाहर आ रहा है तो a minus b cos square x. अब देखिए कि एक कंडीशन यहां पर दिया हुआ है कि b is greater than a, यानी कि b बड़ा है, जबकि हम लोग जो यहां पर लिखे तो a minus B लिखे, तो यहां तो आपका गड़बड़ हो गया ना। आप यहां से माइनस कॉमन ले लीजिए, तो माइनस कॉमन लीजिएगा तो आपका कितना हो जाएगा, sine x d x by under root b minus common ले लीजिए तो b minus ए और आपका हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स। अब देखिए, अब यदि इस कॉस को पुटिएगा तो आपका ये वाला साइन आ जाएगा। अब आप एक फॉर्मेट लाइए, क्या फॉर्मेट लाइएगा, आई बराबर sine x d x by under root root b का square minus root b minus a cos x का आप कर दीजिए होल स्क्वायर। और अब इस कॉस को पुटिएगा तो साइन आएगा, जिसको पुटना है उसको लिखना है और उसी को डी में भी घुसाना है, तो आपका इस प्रकार से हो जाएगा। डी में घुसा दीजिए आप cos x by under root root b का square minus root b minus a cos x का होल स्क्वायर। लेकिन जब कभी भी आप ऐसा कीजिए तो एक बार वेरीफाई जरूर कीजिएगा। जैसे कॉस का डिफ्रेंसिएशन कितना, माइनस साइन एक्स होता है, यहाँ तो माइनस आपने लिखा ही नहीं है, तो अब आप माइनस को क्या कीजिए तो बाहर कर लीजिए। अब देखिए एक फॉर्मूला है, क्या formula, integration d x by under root a square minus x square बराबर, हाँ क्या होता है बाबू, sine inverse x by a. तो ये हो जाएगा आपका sine inverse x by a. और आप बिल्कुल इसी फॉर्मेट पे इस क्वेश्चन को बनाइए।
आई बराबर, पहले तो ये आपका माइनस बाहर आ गया, आप क्या लिखिएगा, तो आप लिखिएगा sine inverse x by a. तो x के जगह पे आपके पास क्या है, x के जगह पे under root b minus a cos x by a, और a के जगह पे आपके पास है रूट बी, ये हो गया रूट बी। हाँ, और ऐसे केस में एक चीज ध्यान दीजिएगा कि हमेशा x के कोफिशिएंट से हम लोग भाग दे देते हैं। तो यहाँ पर x के जगह cos x है और इसका coefficient under root b minus a है, तो आपको under root b minus a से भाग देना पड़ेगा। और जब सारा integration खत्म तो आप एक कांस्टेंट c को ले लीजिए, यानी कि i बराबर minus one by under root b minus a sine inverse, ये दोनों रूट में है, एक साथ ले लीजिए, b minus a by b into cos x plus c, और यही आपका हो गया आंसर। हाँ, मैं एक बार आंसर मिला लेता हूं, हालांकि मैं आपको कई बार बोला हूं कि integration में आपका फॉर्मेट बदलने से आंसर का आपका रूप, आंसर का फॉर्मेट बदल जाता है, फिर भी मैं देखता हूं क्या है। तो आपका है हाँ साइन इनवर्स, ठीक है, समझ गए बाबू। इस प्रकार से ये क्वेश्चन आपका बिल्कुल ही सही बना है। अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। ठीक है बाबू, आइए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ते हैं। और ये क्वेश्चन आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
एम आई, आई बराबर है integration one plus x square by one plus x पे पावर फोर और आपका है डी एक्स। हाँ, इतना है, ठीक है। और इसको बनाने के लिए देखिए आपको क्या करना है, ये सब आपको तरीका सीखना पड़ेगा। यदि आप तरीका जानते हैं तभी ये आपका सवाल बनेगा, नहीं तो ये सवाल आपसे नहीं बनेगा। तो क्या तरीका है देखिए इसका, आप क्या कीजिए कि ऊपर से एक्स स्क्वायर कॉमन लीजिए, है तो निकल जाएगा, नहीं है तो बट्टे में आ जाएगा। यहाँ पर one by x square plus one हो जाएगा, और यहाँ से भी आप एक्स स्क्वायर कॉमन ले लीजिए, नहीं है तो बट्टे में, और चार पावर से दो पावर आपने निकाला तो दो पावर आपका बच गया। और इस प्रकार से आपका हाँ dx भी हमने लिख दिया। X square x square cancel, देखिए तो क्या बचा, तो ये बच गया one plus one by x square by x square plus one by x square और साथ में dx। अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूं इस चीज को विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा कि यदि ऊपर आपका प्लस रहे तो नीचे हम लोग परफेक्ट स्क्वायर लाते हैं माइनस में, और यदि ऊपर आपका माइनस रहे तो नीचे हम लोग परफेक्ट स्क्वायर लाते हैं प्लस में। हाँ, हमेशा उल्टा काम करते हैं। जैसे कि अभी ऊपर प्लस है, हम लोग अभी नीचे परफेक्ट स्क्वायर बनाएंगे माइनस में। कैसे बनेगा देखिए, तो i बराबर आपका one plus one by x square by a square plus, हाँ बल्कि आपको माइनस में लाना है तो प्लस ही देना पड़ेगा, ए स्क्वायर प्लस हाँ आपका b square minus two into a into b. देखिए तो क्या मिला, एक्स स्क्वायर मिल गया, वन बाय एक्स का होल स्क्वायर मतलब वन बाय एक्स स्क्वायर ही हो गया, और ये आपका टू ए बी आप दिए हैं तो एक्स और एक्स कैंसिल, तो आपका माइनस टू बच गया ना। तो जब आपका माइनस टू बच गया तो एक प्लस टू आप अपने मन से दे दीजिए न्यूट्रलाइज करने के लिए। तो देखिए तो आपका क्या मिला, साथ में dx one plus one by x square by, यहां से यहां आपका परफेक्ट स्क्वायर हो गया, x minus one by x का होल स्क्वायर, और यहां पर आपका है प्लस टू, तो प्लस टू आप लिख दीजिए और साथ में आप लिख दीजिए dx। अब देखिए क्या फायदा हुआ, अब आप यदि नीचे वाले को पुटिएगा तो ऊपर वाला मिल जाएगा। बोलिए कैसे, X का डिफ्रेंशिएशन वन, वन बाय एक्स है, इसका differentiation minus one by x square है और माइनस पहले से है, तो माइनस गुनी माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। आप जिसे पुटते हैं उसे डी में घुसाते हैं और उसको लिखते भी हैं, तो कैसे लिखिएगा देखिए, तो इसे इस प्रकार से लिखना है, आई बराबर डी में घुसा दीजिए, x minus one by x by x minus one by x का स्क्वायर, और इसको आप ले लीजिए रूट टू का स्क्वायर, समझ गए। तो आप क्या ले लीजिए, रूट टू का स्क्वायर, ठीक है बाबू। और एक बार आप वेरीफाई जरूर कीजिए, हाँ, जब भी आप इस तरह से शॉर्ट मेथड अप्लाई करते हैं एक बार वेरीफाई कीजिए। यदि आप इसको पुट करके बनाइएगा तो आठ से दस लाइन आपका ज़्यादा लगेगा। जैसे x का डिफ्रेंशिएशन वन, वन बाय एक्स का minus one by x square, minus पहले से है तो माइनस गुनी माइनस प्लस हो गया, ठीक है, ऊपर वाला आ गया। अब देखिए तो ये कौन सा फॉर्मेट हो गया, अब इसका फॉर्मेट पकड़िए तो इसका फॉर्मेट हो गया d x by x square plus a square, और इसका integration होता है one by a tan inverse x by a. तो आई बराबर देखिए तो वन बाय ए, ए के जगह पे आपका रूट टू है, तो आपका हो जाएगा one by root two tan inverse x, और x के जगह पे है x minus one by x, तो x minus one by x by a, और ए के जगह पे है आपके पास रूट टू, तो यहाँ पर आपका हो गया रूट टू। हाँ, और अब आपका एक सम कांस्टेंट सी को जोड़ दीजिए, तो आई बराबर हो गया one by root two tan inverse, इसको गुना कीजिएगा तो आपका x square minus one by root two x plus c, और यही आपका हो गया आंसर। समझ गए बच्चों, यही आपका हो गया आंसर। मैं एक बार मिला लेता हूं, तो आइए देखिए, तो इसका आंसर है वन बाय रूट टू, ठीक है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन हम लोग बनाए। तो अब आप इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लें। <clears throat> चलिए अब आगे बढ़ते हैं। इसके रिजल्ट को हाँ हम लोग अभी थोड़ा देर में यूज करेंगे, मैं बताऊंगा किस क्वेश्चन में यूज करूंगा मैं।
आइए बाबू हम लोग एक और क्वेश्चन को बनाते हैं। आई बराबर integration x square minus one by x पे पावर फोर प्लस वन और आपका है डी एक्स, और इस क्वेश्चन को हम लोग बनाते हैं। ठीक है, तो आइए इसको बनाया जाए। तो क्या कीजिएगा, इसका तरीका है बिल्कुल पहले जैसा ही है, थोड़ा सा अंतर है इसमें। तो इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। तो देखिए, तो आई बराबर क्या हो जाएगा आपका, एक्स स्क्वायर कॉमन ले लीजिए, तो वन माइनस वन बाय कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर, नीचे से भी एक्स स्क्वायर कॉमन ले लीजिए, x square plus one by x square, और साथ में आपका हो गया डी एक्स। ये दोनों भाई सब आपका कट गया, क्या बच गया बाबू, तो one minus one by x square by x square plus one by x square और आपका हो गया डी एक्स। अभी मैं आपको क्या बताया था कि यदि ऊपर आपका माइनस है तो नीचे हम लोग प्लस में बनाएंगे परफेक्ट स्क्वायर, या ऊपर यदि प्लस रहेगा तो नीचे हम लोग बनाएंगे माइनस में। और देखिए तो यहाँ पर ऊपर आपका क्या है माइनस, तो हम लोग प्लस में परफेक्ट स्क्वायर को बनाते हैं। कैसे बनेगा यहाँ पर देखिए, तो आई बराबर हाँ integration one by one minus x square by, देखिए तो कैसे होगा जी, यहाँ पे इस प्रकार से लिखिए, हाँ x आपको नीचे किस में बनाना है प्लस में, x square plus one by x का square plus two into x into one by x, ये दोनों तो आपको मिल गया। यहाँ पर x और x cancel, तो प्लस टू बच गया ना, तो आप क्या दे दीजिए माइनस टू। और एक चीज देखिए कि ये आपका परफेक्ट स्क्वायर अब बन चुका है, तो क्या होगा आई बराबर one minus one by x square by यहां से आपका x plus one by x का स्क्वायर माइनस आपका हो गया टू। ठीक है बाबू, और अब देखिए तो अब यदि आप नीचे वाला पुट कीजिएगा तो साथ में dx भी लिख लीजिए, अब यदि आप नीचे वाला पुट कीजिएगा तो ऊपर वाला आ जाएगा, जैसे x का डिफरेंशिएशन वन और वन बाय एक्स का minus one by x square. तो देखिए तो आप इसको कैसे लिखिएगा, इसको आप इस प्रकार से लिख सकते हैं कि आप d में घुसा दीजिए x plus one by x और नीचे आपका x plus one by x का स्क्वायर माइनस रूट टू का स्क्वायर, क्योंकि रूट टू का स्क्वायर तो आपका टू ही हो जाएगा। एक बार वेरीफाई जरूर कीजिएगा, x का डिफरेंशिएशन वन और वन बाय एक्स का minus one by x square. अब देखिए आपका कौन सा फॉर्मेट हो गया, तो अब आपका हो गया dx by x square minus a square. आप जानते हैं क्या होता है, log x minus a by x plus a. हाँ, ये आपका फॉर्मूला है। इस फॉर्मूला का हम लोग सिद्ध भी किए हैं, ट्वेल्व में भी सिद्ध किए थे और आपका ऑनर्स में भी जब मैं स्टार्टिंग किया था तब इसको सिद्ध किया था। तो i बराबर आपका क्या हो गया, देखिए बाबू, तो i बराबर आपका log x, लेकिन x के जगह पे आपके पास x plus one by x है, तो x plus one by x minus a, a के जगह पे आपके पास रूट टू है तो रूट टू ले लीजिए, बाय सेम चीज जस्ट यहाँ पर प्लस ले लेना है, x plus one by x plus root two और आप दे दीजिए सम कांस्टेंट सी। हाँ, आप तो क्या दे दिए सम कांस्टेंट सी, ठीक है। तो इसमें मुझे नहीं लगता कि आपको कोई परेशानी होनी चाहिए। हाँ, और, और इसमें से क्या है तो हाँ, और जो है तो इसमें से एक आप फॉर्मूला में यहाँ पे आपका क्या होता है तो one by two a b होता है, तो आपका हो गया वन बाय टू और ए, तो ए के जगह पे देखिएगा तो आपका क्या है, तो ए के जगह पे आपका रूट टू है, तो ए के जगह पे आपका रूट टू हो गया, तो आई बराबर one by two root two log LCM ले लीजिए, तो यहाँ पर हो जाएगा x square plus one minus root two x, ये एक्स नीचे वाले एक्स से कट जाएगा, तो x square plus one plus root two x plus c, और इसी को थोड़ा सा बढ़िया करके लिख दीजिए, तो आई बराबर one by two root two log x square minus root two x plus one by x square plus root two x plus one plus आपका सम कांस्टेंट सी हो गया, और यही आपका हो गया आंसर। मैं एक बार मिला लेता हूं, हाँ देखिए तो, तो आपका है one by two root two log, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल सही आया है। तो अब आप इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लें, थोड़ा सा अंधेरा हो रहा है।
अब ठीक हो गया। हाँ, अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले ले बाबू। चलिए हम लोग अब नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ते हैं। और अभी हम लोग जो दो क्वेश्चन पढ़े इसका रिजल्ट हम लोग यूज करेंगे अब जो क्वेश्चन पढ़ने जा रहे हैं। तो आइए अगले क्वेश्चन को हम लोग लिखते हैं। आपका है नेक्स्ट क्वेश्चन, आई बराबर integration d x by x पे पावर फोर प्लस वन है। हाँ, और इस चीज को हम लोग, हाँ, इस चीज को हम लोग को सॉल्व करना है। तो कैसे सॉल्व कीजिएगा, देखिए इसका एक तरीका है, हाँ, उस तरीका को हम लोग फॉलो करते हैं। तो इसको देखिए तो ऐसे लिख सकते हैं क्या हम लोग, एक्स स्क्वायर, हाँ, plus one minus x square minus one by x पे पावर फोर प्लस वन और आपका डी एक्स। देखिए तो हम लोगों ने क्या क्या किया, तो ये ऐसा करने से एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर तो कैंसिल हो जाएगा, माइनस गुनी माइनस प्लस वन और प्लस वन, तो वन प्लस वन कितना, टू, टू फालतू का आपका ऊपर आ रहा है ना। तो आप क्या कीजिए, तो आप इसको दो से भाग दे दीजिए, ठीक है बच्चों। और अब आप इस दोनों को अलग-अलग कीजिए, तो अलग-अलग कीजिएगा तो आई बराबर कितना, one by two x square plus one by x पे power four plus one d x minus one by two x square minus one by x पे पावर फोर प्लस वन और डी एक्स, ठीक है, इतना आ गया। और अभी देखिए, अभी जस्ट हम लोग इसका integration और इसका integration अभी जस्ट हम लोग पढ़े हैं ना जी। तो आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको सॉल्व करना, मैं तो सॉल्व नहीं करूंगा क्योंकि अभी जस्ट मैं आपको बताया हूं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि इसको अभी जैसे मैं पहले बताया उस तरह से सॉल्व कर लीजिएगा और तब आपको आंसर लिखना है। तो आंसर वन बाय टू और इसका क्या आया था मैं देख कर लिख देता हूं, आप तो अपने से बना लीजिएगा। तो ये वाला आपका आंसर आया था फर्स्ट का, फर्स्ट का आपका आया था इस प्रकार से, हाँ कितना आया था, one by root two Tan inverse x square minus one by root two x minus one by two, और इसका आपका आंसर आया था इस प्रकार से कि one by two root two और log x square minus root two x plus one by x square plus root two x plus one और प्लस सी। ठीक है, आपको ये दोनों सॉल्व करना है। हाँ, एग्जाम में आपको क्या करना है, इसे सॉल्व करना है। तो आई बराबर फाइनली कितना हो गया, तो one by two root two tan inverse x square minus one by root two x minus one by four root two log x square minus root two x plus one by x square plus root two x plus one और प्लस सम कांस्टेंट सी। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया। हालांकि मैं तो दो चार लाइन में ही इसको बना दिया। यहाँ पर जो डॉट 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 जो मैं आंसू बहाया हूँ, इस आंसू बहाने का मतलब है कि आपको पिछले दोनों क्वेश्चन को यहाँ पर सॉल्व कर देना है। आप भी परीक्षा में आंसू नहीं बहा दीजिएगा, <laughs> नहीं तो पता चलेगा रियली आपका आंसू बहा गया, समझे। तो ऐसा नहीं करना है। आइए आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। वीडियो बहुत खूबसूरत बन रहा है, मैं अपने आप को देख रहा हूँ, हाँ हीरो से कम नहीं लग रहा हूँ मैं, समझे। चलिए ले लीजिए इसका स्क्रीन।